इसके बाद हमारा एक क्वेश्चन आता है, संज्ञानात्मक मनोविज्ञान के विभिन्न उपागमों का वर्णन करें। और ये ज़्यादातर लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में आता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, 10 नंबर का सवाल होता है। और अगर आप स्टूडेंट हैं तो सबसे बड़ी चीज़ है कि किसी भी चीज़ के बारे में नॉलेज होना ही चाहिए। अप्रोचेज ऑफ कॉग्निटिव साइंस यानी संज्ञानात्मक मनोविज्ञान के विभिन्न उपागम। तो आइए और इसका आंसर हम करते हैं, और थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, थोड़ा सा ध्यान जरूर दीजिएगा। संज्ञानात्मक मनोविज्ञान में संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं का अध्ययन करने के लिए मूलतः निम्नांकित दो तरह के उपागम का प्रयोग किया जाता है, जिसमें पहला है सूचना संसाधन उपागम यानी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच, और दूसरा है संबंधवादी उपागम यानी कनेक्शनिस्ट अप्रोच। आइए और पहला देखते हैं हम सूचना संसाधन उपागम के बारे में। सूचना संसाधन उपागम इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच संज्ञानात्मक मनोविज्ञान का एक प्रमुख उपागम सूचना संसाधन उपागम है। इस उपागम की उत्पत्ति की जड़ कंप्यूटर मशीन को बतलाया गया है। मनुष्य एक कंप्यूटर के समान वातावरण में सूचनाओं को ग्रहण करता है, फिर उन्हें एक अवस्था से दूसरी अवस्था होते हुए एक क्रम में संसाधित करता है और तब अंत में किसी निर्णय पर पहुंचकर एक खास अनुक्रिया करता है। सूचना संसाधन मनोवैज्ञानिकों के इस दृष्टिकोण को कंप्यूटर रूपक कहा जाता है। सूचना संसाधन उपागम को प्राय एक अमूर्त विश्लेषण के रूप में वर्णित किया जाता है। अमूर्त विश्लेषण से अर्थ यहाँ यह है कि इस उपागम में तंत्रिकीय घटनाओं की व्याख्या स्पष्ट नहीं होती है। मानसिक या संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं इस अर्थ में अमूर्त होती है कि वे यद्यपि तंत्रिकीय घटनाओं पर आधारित होती हैं, परंतु अपने आप में तंत्रिकीय घटना नहीं होती है। सूचना संसाधन प्रक्रिया के दृष्टिकोण से संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक जो मानसिक प्रक्रियाओं का वर्णन करते हैं, अपने आप में की एक तुलना एक कंप्यूटर प्रोग्रामर से की जाती है। कंप्यूटर प्रोग्रामर का कार्य एक ऐसा प्रोग्राम विकसित करना होता है जिसके सहारे मशीन कुछ खास तरह का परिकलन कर सके। प्रोग्राम तैयार करने में प्रोग्रामर मशीन के भीतर इलेक्ट्रॉन प्रवाह की चिंता नहीं करता है, न तो मशीन से कोई भाग के बारे में ही सोचता है। इसका मतलब कंप्यूटर मशीन को एक हार्डवेयर के रूप में समझता है और उसके भागों को के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचता।
उनका तैयार किया गया कार्यक्रम मशीन से स्वतंत्र होता है। सूचना संसाधन उपागम के समर्थकों की स्थिति बहुत कुछ इसी प्रोग्रामर के समान होती है। ऐसे सूचनात्मक संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक किसी मानसिक प्रक्रिया के पीछे होने वाले तंत्रिकीय आधारों से कोई ताल्लुक नहीं रखते हैं, बल्कि उनका संबंध केवल इस बात से होता है कि अमुक तरह की सूचना मिलने पर संज्ञानात्मक एवं मानसिक प्रक्रियाओं का संचालन किस तरह से होता है। सूचना संसाधन मॉडल में तीन प्रमुख पूर्व कल्पनाएं होती हैं, पूर्व कल्पनाएं, और जो इस प्रकार है। पहला जो है वो क्या होता है, सूचना में सूचना संज्ञान में क्रमिक अवस्थाओं की एक श्रृंखला में विश्लेषित करके समझा जा सकता है संज्ञान को। उसके बाद दूसरा है, प्रत्येक अवस्था पर सूचनाओं की प्राप्ति पर अनोखी प्रक्रियाएं उत्पन्न होती है। इस मॉडल में जो अंतिम अनुक्रिया होती है वह इन अवस्थाओं में संक्रियाओं के क्रम का परिणाम होता है। इन संक्रियाओं में प्रत्यक्षण सूचनाओं का कूट संकेतन, स्मृति में सूचनाओं का प्रत्यावहन, संप्रत्यय निर्माण, निर्णयन, भाषा उपस्थिति आदि प्रमुख होते हैं। इस मॉडल में तीसरा जो है, इस मॉडल में प्रत्येक अवस्था में गत अवस्थाओं से सूचना प्राप्त करता है तब अपना अनूठा कार्य करता है। चूँकि इस मॉडल के सभी तत्व एक दूसरे से किसी न किसी ढंग से संबंध होते हैं, अतः उनकी आरंभिक अवस्था की शुरुआत की पहचान काफ़ी कठिन हो जाती है। और जो ये मॉडल है, इस पर दो ऐसे प्रश्न उठाए गए हैं जिन पर संज्ञानात्मक मनोविज्ञान के बीच अच्छा वाद विवाद छिड़ा हुआ है। और वो कौन कौन से अवस्थाएं हैं। पहला जो अवस्था है, जो प्रश्न है, वो कौन कौन सी अवस्थाएं हैं जिनके सहारे सूचनाओं को संसाधित किया जाता है। और दूसरा है, मानव मन में सूचनाएं किस रूप में उपस्थित होती हैं। तो मिसारो और कुआन, पाल्मर, किमची जो मनोवैज्ञानिक थे, मिसारो, कुआन, पाल्मर एवं किमची 1996 में संज्ञानात्मक मनोविज्ञान द्वारा सूचना संसाधन उपागम का जो उपयोग किया जाता है, मूलतः 5 नियम होते बतलाया गया है। और ये जो 5 नियम क्या क्या है, पहला नियम है सूचनात्मक वर्णन। इससे तात्पर्य होता है पर्यावरण जिससे व्यक्ति रहता है।
तथा उसका मानसिक रूप से संसाधन का दोनों निर्धारण सूचनाएं जो उसमें संचित होती है के प्रकार तथा मात्रा से होता है। उसके बाद नेक्स्ट जो है दूसरा नंबर ये है आवर्ती अपघटन यानी रिकरेंट डिकम्पोजिशन। इससे तात्पर्य होता है हमारे संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं सरल से सरल मानसिक प्रक्रियाओं के रूप में एक पदानुक्रम में व्यवस्थित होते हैं तथा सावधानी पूर्वक एवं उत्तम ढंग से किए गए प्रयोगों के माध्यम से हम एक पदानुक्रम को अपघटित करके देख पाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा तीसरा नंबर प्रवाह निरंतरता। प्रवाह निरंतरता का नियम है बतलाता है कि संसाधित सूचनाएं हमेशा आगे बढ़ते जाती हैं, अर्थात एक सरल मानसिक प्रक्रिया से संसाधित होकर फिर दूसरी सरल मानसिक प्रक्रिया से संसाधित होने के लिए आगे बढ़ती जाती है। चौथा नंबर है प्रवाह गत्यात्मकता यानी फ्लो डायनामिक्स। यह नियम बतलाता है कि सभी मानसिक एवं संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं तंत्रिकीय तंत्र के रासायनिक एवं वैद्युतिकीय घटनाओं के साथ साथ होती पाई जाती हैं। चूँकि इनका स्नायविक तथा तंत्रिकीय प्रक्रियाओं में समय लगता है, इसलिए कोई मानसिक प्रक्रिया तत्काल नहीं हो सकता है, उसमें निश्चित रूप से कुछ समय लगता है, चाहे वह समय एक सेकंड का हजारवां ही भाग क्यों ना हो। इसके बाद जो पांचवा नंबर है दैहिक मूर्त रूप। यह नियम बतलाता है कि सभी संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं एक दैहिक तंत्र अर्थात एक समन्वयिक तंत्र में संपन्न होता है। यह अंतिम नियम काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसे प्रायः लोगों जो संज्ञान का अध्ययन शुरुआत प्रथम बार किए होते हैं के द्वारा उपेक्षा की जाती है। यह आशय को एक प्रश्न के रूप में इस प्रकार कहा जा सकता है, अगर संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं अमूर्त हैं तो किस तरह से ऐसी अमूर्त चीज़ों को एक दैहिक तंत्र में रखकर समझा जा सकता है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? दैहिक तंत्र में सूचनाएं किसी न किसी तरह के दैहिक घटनाओं द्वारा निरूपित होती हैं। जैसे यदि आप कलम शब्द सुनते हैं तो कलम शब्द का ज्ञान निश्चित रूप से अमूर्त होता है, परंतु इस शब्द का ज्ञान निश्चित रूप से संज्ञानात्मक एवं स्नायविक तंत्रों में एक विशिष्ट तंत्रिकीय घटनाओं के द्वारा निरूपित होता है। इस तरह से शब्दों के ज्ञान को दैहिक तंत्र में निरूपण के रूप में निश्चित रूप से देखा जाता है। और दूसरा जो उपागम होता है, पहला उपागम क्या था हमारा? सूचना संसाधन उपागम। और जो दूसरा संसाधन है, जो उपागम है, ये संबंधवादी उपागम यानी कनेक्शनिस्ट अप्रोच। और इसके बारे में आइए और जानते हैं।
संबंधवादी उपागम की ऐतिहासिक जड़ें न्यूरो कंप्यूटिंग अर्थात संवहनिक तंत्र न्यूरल सिस्टम्स में निहित होता है। इसमें मानसिक प्रक्रियाओं का विश्लेषण तंत्रिकीय घटनाओं तथा उनके आपसी संबंधों पर आधारित होता है। अतः यह कहा जाता है कि संबंधवादी उपागम द्वारा मस्तिष्कीय पदक का दृष्टिकोण अपनाया जाता है। चर्चलैंड के अनुसार संबंधवादी उपागम का आधार तंत्रिकीय एवं गणितीय होता है। इस उपागम के समर्थकों का दावा है कि जैसा रूमेल हार्ट तथा मैक्लीलैंड ने कहा है कि ये लोग अपने मॉडल को अमूर्त नहीं मानते, बल्कि वे ये मानते हैं कि यह मॉडल तंत्रिकीय घटनाओं पर आधारित होता है और मानसिक प्रक्रियाओं का विश्लेषण उन्हीं घटनाओं के रूप में किया जा सकता है। संबंधवादी उपागम में मानसिक प्रक्रियाओं का विश्लेषण क्रमिक संसाधन से न होकर समांतर संसाधन के द्वारा होता है। समांतर संसाधन की प्रक्रिया में मानसिक प्रक्रियाएं एक साथ से अधिक संज्ञानात्मक कूट संकेत में परिवर्तित होती है, न कि एक ही समय में संज्ञानात्मक कूट संकेत के जैसा क्रमिक संसाधन की प्रक्रिया में होता है। फेल्डमैन के अनुसार संबंधवादी का मुख्य दावा यह भी है कि बहुत सारे सार्थक संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं एक सेकंड के भीतर संपन्न कर लिए जाते हैं। प्रत्येक संज्ञानात्मक कार्य में तंत्रिकीय एवं संज्ञानात्मक तंत्र एक महत्वपूर्ण इकाई के रूप में कार्य करता है, न कि सहयोगी तत्वों के रूप में। इस तरह से मानव मस्तिष्क द्वारा हमारा संज्ञानात्मक तंत्र एक पूर्ण इकाई के रूप में होकर एक समय में एक से अधिक कार्य कर रहे होते हैं। अक्सर देखा जाता है कि जो हमारे संज्ञानात्मक हैं, कई बार एक ही साथ कई सारी चीज़ें हम सोच रहे होते हैं, अभी पढ़ रहे हैं और साथ में कुछ कट ले, एक मच्छर आ जाए बैठ जाए तो पता चल जाता है। ऐसे ही कई सारी चीज़ें कि एक साथ हम कई बार ध्यान देते रहते हैं। तो ये था हमारा संज्ञानात्मक उपागम के प्रकार। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।